नमस्कार आज का पेडिक्षन है डाइनिक रासी फल 28 मार्च 2022 के बारे में विक्रम सबन 2078 फालदुन मास्की कृष्ण पक्स की अग्यारस तिथी है अग्यारस जो है वो साम को चार बचकर 16 मिनी तक है इसके बाद तीथी बारस चलो हो जाएगी सौमवार स्रवन नक्षत्र है दोपर में 12 बचकर 24 मिन तक योग सिद्ध करण कॉलाव और चंद्र रासी मकर है रात को 11 बचकर 56 मिन तक यानि के 11.56 पीम उसके बाद रासी चलो होगी कॉम्ब नक्षत्र सरवन है दोपर में 12 बचकर 24 मिन तक उसके बाद नक्षत्र धन्था चलो होगा को और दन्था रात को मकर धन्था रात को 11 बचकर 56 मिन तक रहे गा वह इसके बाद पूम्ब धन्था नक्षत्र होगा तो चंद्रा ओलमस्ट आज दो नक्षत्रा और दो रास्ति भोगेंगे स्रवण और धनीष्ठा और आईए जानते हैं आज का ये दीन प्रतिक ग्रहों की परिसिति क्या है ये भी जान लेते हैं सूर्या अभी उत्तर भादरपत नक्षत्र में चल रहे हैं मीन रासी के अंदर और चंद्र जो हैं वो प्रवणा में हैं चोथे चरण के अंदर बू दूत्र बादरपत के दूसरी चरण में हैं गुरु पुर्व बादरपत दूसरा चरण शुक्र धनीष्ठा का प्रत्थम चरण सनी धनीष्ठा का दूसरा चरण राहु कृती का दूसरा चरण केतु विसाखा के चोथे चरण के अंदर हैं ये ग्रो की परिस्तिती है और चंद्र रासी स्रवण मकर और स्रवण और मकर गनीष्ठा और कूम गनीष्ठा ऐसे आज का ये दीन है तो स्रवण नक्षत्रा के बारे में और धनीष्ठा के बारे में बात करेंगे और मनस्तिती जो है डेली का जो प्रेडिक्सन है रोजबरोज का प्रेडिक्सन है इसमें चंद्रग्र का बहुत प्रधान्या है क्योंकि चंद्रफास्ट मुवमेंट करने वाले ग्रह हैं सबसे जैसे हमारा माइन भी बहुत विचलित होता है, बहुत फास चलता है, कभी हम खूश होता है, कभी दुखी होता है, और एक दिन के अंदर हमको कितनी बार माइन का चड़ा उतार होता रहता है, तो इसलिए बहुत इंपोर्टेंट है, और स्रवन नक्षत्रा और धनीष्ठा का ये ट्रांजीट आए जाते हैं, अज के दिन के अंदर, पहले तो सबसे पहले बात करेंगे लाव रिलेशनसिप के बारें, तो सूर्या उत्तर भादरपत और चंद्रा स्रवना और धनीष्ठा, तो दोपर में बारा बज कर जो धनीष्ठा चालू होगा, ये उत्तर भादरपत से वद नक्षत्रा है, लेकिन उससे पहले चंद्रा जो है, वो स्रवना उत्तर भादरपत से साधक है, याने के जो आप आपके लिए सक्सेस जोन के अंदार हैं दोपर में साड़े बारा बजे तक उसके बाद चंद्रवद नक्षत्र में होंगे तो आपके लिए थोड़ा सा टेंशन करेंट करने वाले भी बन सकते हैं तो लाव रिलेशनसिप में थोड़ा केर्फॉल रहना होगा और नक्षत्र स्रवण और धनीष्ठा को ट्राणीट है मेस रासी वाले जतकों के लिए आज चंद्र नस्वेश्थान के अंदर रहेंगे और अस्रीनी वाले जातकों के लिए स्रवना किशैमतारा है दनीष्ठा प्रत्यरी है और लेकिन बहरणी वाले जातक का आज कुछ अनकमफोर्टेबल मैसुस करेंगे क्योंकि स्रवना वीपर्थ नक्षत्रा है और जो दनीष्ठा है वो शत्रो योनी है तो कुमरासी में बी कृतिका नक्षेत्र में जिनका जन्म हुआ है यह जातकों के लिए भी जो स्रवणा है यह सत्रु योनी है और धनीष्ठा भी पर नक्षेत्रा है तो ओवरॉल चंद्रवले दस्रे स्तान के अंदर है लेकिन आप देखेंगे के जो बेस रासी वाले जातक है कुछ अनकमफ नक्षेत्रा है फले है संपत लेकिन इसका 100% आपको बेनेफिट नहीं मिलेगा यातरा प्रवस यह आप कर रहा है तो आपका कुछ सामान चोरी ना हो जाए कुछ गरबढ़ ना हो जाए कोई आपके वीकल का कुछ एक्सिडेंट ना हो जाए उसका आपको कहर करना होगा कृ वरिश्चा प्रोहेणी के लिए यह जन्मत आ रहा है तो मद्यम फंद आई है वरिश्चा मुडग सीरा के लिए यह अत्यमित्र नक्षत्रा है तो आप सब के लिए शूप फंदेने वाला होगा स्त्रवना का ट्रांजिट और धन्नीष्ठा आपका जन्मत आ रहा है तो रात को पूरा दिन आप समझनों के मकर रासी ही होगे तो चंद्रा आठे स्थान में हैं तो यह अंकमफोर्ट जोन है धन्नीष्ठा के लिए फिर भी अतिवित्र और जन्मत आ रहा है नक्षत्रवल लेकिन आद्रावल यह तक सुबह में ज्यादा अंकमफोर्टेबल महसु करेंगे 2.30 साड़ा बारे बजन तक क्योंकि जो स्रवणा है वह आपका शत्रौ नक्षत्रा है और दनीष्ठा जन्मत जो है वह अति वित्र नक्षत्रा तो रहें जातक थोड़ा सा कमफोर्ट जोन पर रहेंगे लेकिन लाइफ का कोई भी इंपोर्टन डिसीजन लेने का जाता है बितुन नसी वाले तमाम जाताकों को आज के दिन में नहीं लेना चाहिए पूनर वसु में जिनका जन्म हुआ है बितुन नसी के अंदार ये जाताकों के लिए चंद्रा आज जो स्रमणा का ट्रांडिट है ये वद नक्षत रहा है लेकिन धनीष्ट चालो होने के ब दोपर में साड़ा बारा बज़े तक ठीक नहीं है लेकिन उसके बाद ठीक ठीक बोल सकता है मित्र नक्षत्र है पुश्य वाला जाताकों के लिए एकदम अंकमफुट जोल है जोकि आज का नक्षत्र स्रमणा आपका सत्रू है और दनीष्टा आपका वद नक्षत्र है करक पाटनर है आपके लिए सादक याने की सक्सेस जौन बनेंगे तो आपको इनकी और से कुछ बेनिफिट मिल सकता है को जो आज का ये चंद्रा है स्रवना का पांची पांची रसी सी रसी वाले जैतकों के लिए मघावे जिनका जन्म हुआ है इनके लिए एक सेम और प्रतिय साड़े बारा बज़े के बाद सेम तारा होगा तो आपके लिए फिर कमफोर्ट जोन बढ़ने वाला है उत्रफ हलकुनी के लिए दोपेर में साड़े बारा बज़े तक का ट्रांटीट एक्सिलेंट रहेगा संपत मक्षत्र हैं एबरोड रिलेशन एबरोड कनेक्शन सो आ जब तक स्रवणा में चंद्रा है साड़े बारा बज़े तक आपको कुछ लाब मिल सकता है लेकिन उसके बाद यदि आप सहर शक्टा गेंबलिंग करता हैं तो आपको कुछ लॉस आ सकता है कन्या हस्त के लिए आज का दिन एक्सिलेंट रहने वाला है क्योंकि आज आपका रहे हैं संपत fifteen इन फॉलारा Chitra के लिए जन्मतारा है तो जन्मतारा भी हमें सागो». देता है कम फॉर्ट react बड़ाता है कूंब रासी में कान्या के बाद बात करेंगे तुला राशी तूला चित्रा के लिए तो आपके लिए आपके लिए अबारश स्थान में उन तो उपर में साड़े बारा बज़े के बाद का जो चंद्रा है आपके लिए कमफोर्ट जोन बढ़ाने वाला है और बात करेंगे तुला स्वाती के लिए स्रवना का ट्रांजीट अपके लिए मित्र नक्षत्र तो जरूर है लेकिन ये अनकमफोर्टेबिल मैसुस करवाने व बढ़ेगा और विश्चाखा के लिए जो ट्रांजीट है वद नक्षत्र है वद नक्षत्र दो पर में साड़े बारा बज़े तक ठीक नहीं है उसके बाद आप कमफोर्टेबल मैसुस करेंगे विश्चिक विश्चाखा के लिए भी दो पर में साड़े बारा बज़े तक के वाद वुद्र नक्षत्र होता है कि तो आपको रिलेशन में बरत सिंस्टर और नेवर्स के साथ क्याल करना होगा को कि तो कि साड़े बाद बजे बात कष्के समय है आपके लिए सक्सेité जौन रने वाला है रफके लिए है आपके लिए चंद्र धनवाओं के अंदर होंगे मूला के लिए शत्रू नक्षत्र जैसा है और तनीष्टा प्रत्यरी है तो आपके लिए भी अंकमफोर्डेबल जोन रहेगा पूरुवा शाड़ा वाले शाड़े-बारा बजे के बाद कमफोर्ड जोन में आएंगे उत्र शाड़ा में जिनका जन्मों हुआ है इनके लिए शाड़े-बारा बजे तक कर समय सुब है लेकिन उसके बाद वीपत नक्षत्र होगा पारीवार एक मामलों में फाइनसल मेटर में कहर करना होगा वाने में सेंबरत में होगा खास करके कुटों के अंदर कूम रासी के लिए चंद्रा बारवेस्थान के अंदर होगे तो बारवेस्थान में चंद्र का फल ठीक नहीं है माइन का वाइबरंसी बढ़ाने वाले होंगे ऐसी परिश्थिति में आपको लाइप का कोई भी इंपोर्टन देसीजन तमाम कुम रासी वर अजयतकों नहीं लेना चाहिए नक्षत्र आज अतिमित्र और जन्मतारा है धनीश्था वाले जयतकों के लिए तो थोड़ा सा कमफोर्ट जौन बढ़ने वाला है शर्थ विशचा के लिए ये मित्र और अतिमित्र नक्षत्र बनेंगे और प साड़े बारा बज़े तक का समय आपको सामती से पास करना होगा लेकिन उसके बाद का समय आपके लिए कंफॉर्ट जौन बढ़ सकता है तो मी नसी के लिए बात करेंगे चंद्र ग्यारवे स्थान के अंदर है पूरूव बादरपद वाले जातकों के लिए साड़े बारा बज़े तक का समय शूब नहीं होगा मित्रों के साथ आपके संतानों के साथ रिलेशन्सिप में तनावना बड़े उसका क्यार करना होगा उत्तर बदरपद के लिए सादक नक्षत्रा है लेकिन दोपर में साड़े बारा बज़े के बाद वद नक्षत्रा है तो मित्रों के साथ संतानों के साथ रिलेशन्सिप म आप महसूस करेंगे तो पिर भी सादक नक्षत्र है तो पचास्ट का तो फल आपको मिलेगा नक्षत्र सांती के लिए क्या करना है स्रवण और धनीष्ठा की सांती के लिए आपको बंदरों को कुछ मीठा खिलाना है जैसके क्रैप्स है केला है एपल है यह तो ग्लुकोश बिस्किट है चना और गुल भी आप खिला सकते हैं इस नक्षेत्र जोतिस प्रेडिक्शन को आप अपने मित्रों के साथ ज्यादा से ज्यादा सर करें ताकि उनको भी प्रेडिक्शन का लाब मिलें और मिलते हैं एक और नए प्रेडिक्शन में जल्दी नमस्कार जैए गड़ेश